साथियों को जय भीम। दो चार दिन पहले डॉक्टर साहब गए और चौधरी जी, तो चर्चा हुई। उसी चर्चा की वजह से मैं आप आपसे मिल रहा हूँ। डॉक्टर साहब भावुक न भी होते तो भी शायद मैं यही बात कहता। डॉक्टर साहब <clears throat> किसी व्यक्ति के लिए भावुक नहीं होते हुए, इनके दर्द, इनके दिल में भी उतना ही दर्द है जितना मेरे दिल में दर्द है। ये भी रात दिन समाज के लिए सोचे हैं, ये मैं जानता हूँ। लगभग पच्चीस साल पहले की बात है, डॉक्टर साहब से तिरानवे में मैं मिला था और ये जब सफदरजंग में थे तो <clears throat> कोई कसर नहीं छोड़ी काम करने में, और गुरु तेग बहादुर हॉस्पिटल में थे तो भी कोई कसर नहीं छोड़ी। ये भले नौकरी करते रहे लेकिन समाज को कभी नहीं छोड़ा इन्होंने। समाज की चिंता हमेशा रहती है। हाँ, एक चीज़ जरूर शायद मेरे सामने बैठ के न बताते, आज पता लग गया कि कितनी गहराई से, कितनी बारीकी से पूरे आंदोलन को देखते हैं डॉक्टर साहब। और <clears throat> हमारे भी दर्द को, थोड़ा सा दर्द को इन्होंने पूरा देखा। साथियों, आप सबकी शिकायत है और पूरे देश में एक नकारात्मक है, नकारात्मकता है। अरे हमारे नेता क्या कर रहे हैं, हमारे नेता क्या कर रहे हैं, हर जगह ये सुनने को मिलता है। और वो ज़्यादा करता है जो खुद फायदा ले चुका है आरक्षण का, चाहे वो प्रधान हो, चपरासी हो, डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, I A S, P C S हो, इंस्पेक्टर हो, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन से निकला हो, बैंक ऑफिसर, सोशल एक्टिविस्ट हो, वो तुरंत कहेगा कि हमारे नेता हमारे नेता बिक गए, <clears throat> हमारे नेता चोर है, क्या कर रहे हैं। उससे क्या होता है कि वो अपने आप को लड़ाई से बाहर कर लेते हैं। ये सबसे बड़ी खतरनाक बात है कि ये तो लड़ने का काम उनका ही है, ये बड़े व्यापक पैमाने पर है और जब तक ये सोच टूटती नहीं है तब तक किसी के पीछे समाज लग सके यह कहना मुश्किल है। वो अपने को जो जितना ही आलोचना करेगा, गाली देगा, उतना ही सब अपने आप को बाहर कर लेता है।
चंद नेताओं को छोड़ देता है। मैं ये पूछना चाहता हूँ, एक अपवाद को छोड़ दो, अगर सुश्री मायावती को छोड़ दो, जहां पर दोनों चीज का मिक्सचर है, अगर मिश्रण न होता तो मायावती जी भी अभी तक न रह पाती। एक तो बाबा साहब का विचारधारा के साथ साथ में जाति सपोर्ट मिल गया संयोग से, संयोग से कहा जा सकता, नहीं वो भी खत्म हो गया होता है। मेरे कहने से दस पाँच हजार वोट भी नहीं मिलता है। या जो भी नेता, चाहे डॉक्टर साहब हों या हमारे सत्यनारायण जी हैं, ये लड़ रहे हैं देहात की बात को लेकर के, देवी सिंह राणा जी हैं, चार हजार वोट पलटवा करके चुनाव में दिखवा तो दें। ये समाज तब बीजेपी को वोट देता है, कांग्रेस को देता है, आम आदमी पार्टी को वोट देता है। जो दलित समाज में लड़ रहा हो उसके कहने पर वोट नहीं देता। वो एम एल ए एम पी से पूछने नहीं आता है कि मैं वोट किसको दूं, लेकिन जब बाद में मुसीबत आती है तब तब याद आता है। ये हमारे समाज में भी कमी है। आज मैं अगर <clears throat> मेरी गर्दन तो काटी जा रही साढ़े तीन साल चार साल से, आज सब पार्लियामेंट में मिले, कल लगता है आपको तो लग रहा था कि इस बार कोई कैबिनेट मिलेगा, तो हमने कहा मैं हमेशा ऐसा कुछ ना कुछ काम करता रहता हूँ कि हमें जगह कैबिनेट में मिले ही नहीं, वो मैं ही का ऐसा काम करता रहता हूँ। तो कहा वो क्या, हम कहा आप सब जानते हैं सत्ता पक्ष में रह करके कोई रैली कर रहा है। अरे इस समय तो विपक्ष में जो भी दलित नेता हैं उन सबको तो झंडा उठा लेना चाहिए, लेकिन साल भर हो गया कोई बड़ा एक्शन हमने दिखाई नहीं पड़ा डॉक्टर साहब। विपक्ष को मौका मिल रहा है और विपक्ष को न करता तो विपक्ष में जो नेता है, एक्स मिनिस्टर है, एम पी है, महासचिव हैं, उनको तो झंडा लेकर के खड़े हो जाना चाहिए, क्योंकि आरक्षण समाप्त करीब करीब हो चुका है। अभी <clears throat> central electronics limited Ghaziabad के बे सेल कर दी गई है। स्टील सलेम स्टील प्लांट वहाँ का चेन्नई का सेल कर दिया गया। बी एम एल जो <clears throat> यहाँ पर है बंगलोर के बगल में, वो भी बेच दिया गया। और तेईस रेलवे स्टेशन का प्राइवेटाइजेशन कर दिया गया। और और एयर इंडिया का होने वाला है, वो है एयर इंडिया के अंदर कुछ ऐसी दिक्कत है नहीं अब तक हो जाता। एक्चुअली क्या है, वो वी आई पी ओ को के, कैटर करता है, यूनियन बाजी है, बड़े कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है, नहीं उसको भी कर देते। तो इसका मतलब क्या कि गर्दन किसकी कटी, हमारी कटी। आरक्षण से ही तो हम लोग जाते हैं ना। जब प्राइवेटाइज हो जाएगा तो हम लोगों का प्रवेश बंद हो जाएगा। तो आप अपने बच्चों को पढ़ाओ कर्ज लेकर के बैंक से, इंजीनियर बनाओ और जो कुछ बनाओ, जाएंगे कहाँ, बेरोजगार तो रहेंगे। क्योंकि प्राइवेट सेक्टर में जो एग्जीक्यूटिव पोस्ट पर लोग रहते हैं वो भी जाति के आधार पर ही अच्छी पोस्ट को देते हैं। वहाँ पर भी अगर दलित है, एस सी एस टी है तो छुपा करके ही रहना पड़ता है। तो ये तो दरवाजे बंद किए जा रहे हैं। और जो दलित समाज बैंकिंग नहीं करता, ये इन्होंने ठीक कहा। मैं तो कहता हूँ कि कल मैं आ, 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 कल मैं छोड़ देना चाहूँ, छोड़ दूंगा। और दो हज़ार तीन में इस्तीफा दिया एडिशनल कमिश्नर इनकम टैक्स के पोस्ट से। पांच आदमी इस देश में नहीं मिले कि आपने इस्तीफा दिया, लड़ाई लड़ रहे हैं आरक्षण की, तो आपके घर का खर्च कैसे चल रहा है, पाँच दिन की वेतन मैं दे देता हूँ, एक नहीं। बाबा साहब ना होते तो मैं ना होता, ना आप कोई ना होता है। आप ये कभी सोचा है कि जिस जरि, जिसके जरिए हम आए हैं, जाति का प्रमाण पत्र, जाति का इस्तेमाल हम लोगों ने किया, जिस जाति में पैदा हुए उसके बिहाफ से ही तो आए हैं ना हम। तो उस जाति का तो इस्तेमाल हमने कर दिया, उस जाति को क्या दिया, उस समाज को क्या दे दिया। हम समझते हैं कि हम बड़े तुर्रम खान हैं, बड़े इंटेलिजेंट हैं, तो इंटेलिजेंट तो पाँच हजार वर्ष तक हमारे पूर्वज क्यों नहीं रहे। अवसर न मिले तो कोई बुद्धिमत्ता नहीं जाहिर करी जा सकती है। नेपोलियन ने भी कहा कि अवसर के बगैर प्रतिभा का कोई मतलब नहीं होता। एक बार प्रवेश करने दिया जाए दरवाजे में, अंदर घर में घुसने दिया जाता है तो सब ठीक हो जाते हैं, बल्कि आगे हो जाते हैं। अभी एक स्टडी आई, दो हज़ार की स्टडी है वो, doctor sorry doctor Ashwini Deshpande और मिशिगन यूनिवर्सिटी के कोलैबोरेशन से आरक्षण के ऊपर क्या असर पड़ रहा है, आरक्षण का क्या असर पड़ रहा है, इसका अध्ययन किया गया। अध्ययन में यह पता लगा कि आरक्षण से कहीं भी प्रतिकूल असर नहीं पड़ा किसी विभाग में, बल्कि उत्पादकता बढ़ी रेलवे में, जहां पर एस सी एस टी लोग ज़्यादा थे। ये स्टडी को नहीं पता होगा आप लोगों को, लेकिन गूगल में है, गूगल पर कर लीजिएगा कि impact इम्पैक्ट ऑफ रिजर्वेशन और एडमिनिस्ट्रेशन, तो आपको पता लग जाएगा जो हम लोगों को पर चार्ज लगाया जाता है कि निकम्मे आ जाते हैं, अयोग्य आ जाते हैं, तो वो ठप्पा हट जाएगा, हम जवाब भी नहीं दे पाते हैं। और <clears throat> अभी जो मैक्स हॉस्पिटल के डॉक्टर कोई दलित तो नहीं था। जितने आज पनामा पेपर्स में पकड़े गए हैं और जितने मनी लॉन्ड्रिंग में है उसमें कोई दलित तो नहीं है। तो अवसर के बगैर प्रतिभा का पता नहीं लगता। तो अगर आप सोच रहे हो कि आप पढ़ने में बड़े तेज थे, चार भाई में एक भाई पढ़ने में बड़ा तेज था तो आप बड़े तुर्रम खान हो और तीन नालायक हैं या पड़ोस वाले नालायक हैं, जाति के लोग नालायक हैं, हम तो पढ़े इसलिए हम हो गए, तो यह भी एक गलतफहमी है। हाँ, पढ़े हुए इसके लिए, लेकिन इसकी जड़ कहीं और भी है, इसकी जड़ आरक्षण में है, वरना ये मौका ही न मिलता पढ़ने का। क्या पाँच हजार वर्ष से लोग पढ़ने वाले नहीं थे? एक सिपाही, एक, एक चपरासी, जमींदार, कोई छोटा मोटा राजा रजवाड़ा, जजे, सिविल सर्वेंट तो नहीं पहले पैदा हुए आरक्षण के पहले। तो प्रतिभा की जो हम लोगों में एक बड़ा घमंड है, कोई आई ए एस हो गया उसके घर वाला आया, या कोई डॉक्टर हो गया उसके गांव घर से आया, अरे ये गधा था नहीं पढ़ता तो मैंने पढ़ा, देखो हम आगे आ गए। एक सच्चाई है पढ़ाई लिखाई का, इसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन रूट काज क्या है? रिजर्वेशन। अगर रिजर्वेशन न होता तो हम लोग यहाँ न होते। तो आज तो एक बहुत बड़ी क्रांति खड़ी करनी चाहिए। डॉक्टर साहब जैसे दस लोग मिल जाए तो क्रांति हो सकती है। ये क्रांति का समय आया हुआ, सड़कों पर आने का समय आया है, लेकिन ये समाज आएगा नहीं। अब तो सब कुछ लुटता जा रहा है। और इस समाज का अगर समाज में बदलाव बड़ा आया तो राजनीतिक नेतृत्व से कभी नहीं आया। एक सौ इकतीस एम पी हैं, आठ सौ चालीस एम एल ए हैं, और <clears throat> कुछ जगहों पर और जनप्रतिनिधि हो जाते हैं। एक्चुअल जो बदलाव आया है, Education आई है और चेतना पैदा हुई, गवर्नमेंट जॉब से हुई। अब गवर्नमेंट जॉब ही मनुवादियों के लिए सिरदर्द है। नेताओं को तो कंट्रोल कर लेंगे, नेता तो कुछ बोलेगा ही नहीं, क्योंकि नेता बोल करके अपना जिंदगी खराब नहीं करना चाहेगा। दलित नेता बोलेगा उसकी जिंदगी खराब होनी, आप बचाने वाले नहीं।
क्योंकि वोट दलित समाज मोदी जी को देता है, राहुल गांधी को देता है, अरविंद केजरीवाल को देता है। यही दलित समाज वोट उनको देता है, उन पार्टियों को वोट देता है। उत्तर प्रदेश को छोड़ दीजिए, मैं दो हज़ार पंद्रह में जब चुनाव हुआ तो बहुजन समाज पार्टी बहुत नीचे आ गई। तो मैंने कहा कि मान लीजिए मैंने गलती करी, तो मायावती को भी मान लिया जो वो भी गलती कर दी, लेकिन किसी भी हालत में केजरीवाल से ज़्यादा तो हम खराब नहीं हैं। लेकिन ये समाज केजरीवाल को वोट दे दिया, वो तो किसी भी हालत में बाप नहीं हो सकता दलित समाज का, जो बाप बना लिया। तो ये समाज है, इस समाज में जब तक प्रशिक्षण शिविर नहीं लगेगा, चेतना नहीं पैदा होगी, स्वाभिमान नहीं जगाया जाएगा, ये नेता दूसरे को मानते मानते रहेंगे। अब जब मुसीबत में रहेंगे तो याद अपने नेता को करेंगे। पूरे देश में हमने देखा, डॉक्टर साहब चार चार पाँच पाँच हजार वोट नहीं मिल पाए मुझे पूरे देश में, जहां भी खड़ा होता था मुझे नहीं देते थे। नौकरी छोड़ के बैठा था। तो गारंटी नहीं है आप जो आप कुछ कर रहे हैं तो आपके पीछे समाज आ ही जाएगा। जो लोग कहते हैं ना चलो हम आपके साथ हैं, कौन साथ में है भाई? यही बगल में मैं यहाँ रहता हूँ, ये नहीं कि संपर्क नहीं करता हूँ, दसियों बार संपर्क किया गया। यहाँ मीना जी थे, कहाँ मीना जी? शायद हेड ऑफ डिपार्टमेंट थे, क्या थे वो? <clears throat> कई लोग जाते, एक बार संपर्क कर लो उसके बाद गायब, फिर अगले साल संपर्क कर लो फिर गायब। जैसे लगता है कि हमारे घर में शादी विवाह है और न्योता देने के लिए हम उनको संपर्क कर रहे हैं। आसपास में सारे इंस्टीट्यूशन को ध्यान देते हैं हम लोग। रैली जब आती खास तौर से वो इसे भी बुलाते रहते, लौट के दोबारा नहीं आते। ये है ये समाज। तो ये समाज ये समाज खुद जिम्मेदार है। मैं तो समझता हूँ कि राजनीतिक ताकत तो ये समाज हमें दिया नहीं, आगे भी नहीं देगा, इतना मैं शायद मैं ये भी जानता हूँ। अगर थोड़ी सी भी गारंटी हो, आज मैं छोड़ के बैठ जाऊं तो जो भी ये बातें हो रही हैं, डॉक्टर साहब को वहां से सफदरजंग से हटाया गया, मैं भी गया मिलने के लिए, मेरी भी बात नहीं सुनी गई। वो जानते हैं कि हम जितवा के लाए हैं इसको।
वो ये जानते हैं कि हम जितवा के लाए हैं इसको। अगर दलित का भी वोट इसको मिला है तो भाजपा के द्वारा मिला है, ये करेगा क्या? डॉक्टर साहब ये सच्चाई है। इनसे बेहतर जो काम इन्होंने सफदरजंग में कर दिया कोई कर नहीं सकता। उसका पूरा मेटामॉर्फोसिस कर दिया था इन्होंने। लेकिन मेरे कहने की बात नहीं मानेगी। वो जानते हैं कि क्या कर लेगा, अकेले लड़ेगा तो हार जाएगा, क्या कर लेगा, कहाँ जाएगा। यही समाज कहेगा, यही समाज उल्टा कहेगा, अरे ये तो अभी इस कोई राज है, कोई बात है। दूसरे की सराहना करेगा, अपने सबकी आलोचना करेगा। तो <clears throat> ये हम लोगों की पोजीशन है। प्राइवेट सेक्टर में रिजर्वेशन के लिए हमने संसद में बिल पेश कर दिया, और क्या चाहिए भाई? पूछूंगा तो किसी को पता नहीं होगा। लाभ की चीज का पता लगा लेंगे हम। और केरल में भी अगर वैकेंसी निकले बेटे बेटी के लिए तो खोज खाज लेंगे आप सब लोग, एक कोने भी निकले खोज लेंगे। और चपरासी की नौकरी मिले तो आसाम में ज्वाइन करना होगा, तो वहाँ भाग करके घर में वो करेंगे, पार्टी भी करेंगे, भाग करके चले भी जाएंगे। साल दो साल तीन साल के बाद जब पेट भर जाए तो कहेंगे अरे नौकरी बेकार है, तब कोशिश करेंगे कि घर के पास आ जाए। तो घर के पास आ गए, तब अगर आप उनसे कहो कि भाई काम करो, कह रहे भाई ऐसा है अभी तो हमारी शादी उदी है, छोटे छोटे बच्चे हैं। फिर प्रमोशन आया, प्रमोशन के बाद कहीं ना ट्रांसफर होता है, फिर पता लगा उस ट्रांसफर के रुकवाने के चक्कर में पड़े हुए, साल दो साल छह महीने उसके चक्कर में पड़े रहे। तब बच्चों के बोर्ड आ गए, कहा भाई बोर्ड आ गया, बच्चों को पढ़ा रहे हैं, क्या किया जाए, अब ये खाली हो जाए तब आपके। उसके बाद में पता लगा कि बच्चों को नौकरी नहीं मिल पा रही, उसके लिए परेशान है। फिर शादी में बिजी बिजी हो जाते हैं, उसके लिए परेशान रहते हैं। और इतना कहते कहते रिटायर हो जाते हैं। और रिटायरमेंट के करीब जाओ तो कहेंगे कि देखो अब रिटायरमेंट के बाद हम खाली हो जाते हैं, अब यही काम करना, आप ही के साथ लगना है। रिटायरमेंट बाद एक नहीं पकड़ में आता। अब तो एक परंपरा बन गई कि कोर्ट पहन करके अदालत पहुंच जाते हैं, या कहीं प्राइवेट नौकरी खोजने लगते हैं, या नाती पातों के खिलाने लगते हैं। तो फिर ये भी कुछ लोग कहते हैं कि अभी बेटा तो नौकरी करता है, बहू भी करती है, बच्चों को देखना पड़ता है। और कुछ दिनों के बाद पता लगाया पता लगाया गया तो दुनिया छोड़ चल के चले गए। तो काम कराने कब काम करेगा? मैं कईयों को देखा हूं।
तो बिना देखिए एक किसी किसी के हाथ में जादू नहीं है। जब तक समाज इकट्ठा नहीं होगा, न मैं जादूगर हूँ, न डॉक्टर राजपाल जी जादूगर हैं, और कोई जादूगर नहीं। जनता जादूगर है और कुछ नहीं। जाट समाज ने किसी नेता का सहारा नहीं लिया और पटेल समाज ने किसी नेता का सहारा नहीं लिया। हुक्का लेकर के, बीवी बच्चे लेकर के सब सड़क पर आ गए और नेताओं को बहिष्कार किया। तो क्या हमारा समाज ऐसा नहीं कर सकता? हमारे समाज को भी आ जाना चाहिए। जिस दिन हम लोग आने लगेंगे सड़कों पर लाखों की संख्या में, उसी दिन हम अपनी अपनी <clears throat> अधिकार की लड़ाई लड़ लेंगे। और इसलिए छब्बीस दिसंबर को रामलीला मैदान में, छब्बीस दिसंबर का रामलीला मैदान में ग्यारह बजे, आप यहाँ सौ डेढ़ सौ लोग दिखाई पड़ रहे हो, ये इसको मल्टीप्लाई कर लीजिएगा दस गुना पाँच गुना, एक एक आदमी दस दस लोगों को फ़ोन करे, इतने लोगों को लेके आए। और जो कुछ समाज के लिए सीखना चाहते हैं आपके पड़ोस में है, यहाँ पर कार्यालय है हमारा अतुल ग्रोवर रोड जनपथ मार्केट के पास, वहाँ आ सकते हैं, दोपहर में ही आ, आ जाइए। तो जब तक जो जाट समाज ने एक अभी नया उदाहरण पेश किया, वही एक रास्ता और कोई रास्ता नहीं। राजनीतिक रूप से जो एक कहा गया ना कि मास्टर कुंजी, मास्टर कुंजी बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर के पास भी नहीं थी। जोगेंद्र नाथ मंडल उनको जितवा के भेजे थे, पार्टीशन के पहले भेजे थे। पार्टीशन के बाद भारत और पाकिस्तान बनने के बाद बाबा साहब के पास सदस्यता नहीं थी, वो पहले की बात है। कांग्रेस ने ही उनको अपने मंत्री का इस्तीफा दिला करके जितवा के लाई थी। कांग्रेस ने ही उनको मंत्री बनाई और ड्राफ्टिंग कमेटी का चेयरमैन बने। जिस कांग्रेस को पूरे जीवन वो कोसते रहे, उस कांग्रेस के प्लेटफॉर्म प्लेटफॉर्म पर जाकर के फायदा तो दिया समाज का। तो मैंने अगर बीजेपी के प्लेटफॉर्म पर गया तो क्या गलत किया, हम पद चिन्हों पर ही चले। और जब बाबा साहब छोड़ दिए कांग्रेस से, तो दोनों बार हारे तो पूरा देश का दलित कुछ कर लिया। बावन में भी हारे और छप्पन में भी हारे।
ये ये थोड़ा सा क्रिटिकल होकर के और रैशनल होकर सोचने की बात है, भावनात्मक होकर नहीं बात। दोनों बार हार गए, उसके पहले नहीं रह गए मेंबर थे आज़ादी के पहले तो कांग्रेस, उसके बाद कांग्रेस छोड़ के गए तो हार गए। तो इस समाज को, ये समाज उसमें उपजातिवाद पैदा हो गया था। बाबा साहब के उसी जाति के अंदर दूसरा गोत्र ने वोट नहीं दिया, इसलिए भी हारे थे। तो दलितों के अंदर जो जातिवाद करता है वो अपने जाति का सबसे बड़ा दुश्मन है। जातिवाद करेगा समाज बटेगा, जब समाज बटेगा अधिकार लुटेगा, तो अंत में उसकी भी जाति का अधिकार लुटेगा, उसके भाई बंधु का भी लटका अधिकार लुटेगा। कुछ लोग इसमें भी सोचते हैं ना कि हमारा है कि मंच पर तो यहाँ सब देखेंगे, लेकिन बाद में निकलेंगे हमारा है किसका है क्या है। ये बड़ी दर्द दर्दनाक कहानी है। अभी एक भीम आदमी के <clears throat> मिले और उन्होंने कहा कि अगर आप अल्पसंख्यक जाति में न पैदा हुए होते तो इस देश की स्थिति कुछ और होती और कोई और नेता अभी तक न होता। हमने कहा मेरी मेरा क्या कसूर किस जाति में पैदा हुआ, लेकिन अगर उस जाति में रह गया होता तब तो मेरा कसूर होता। मैं तो चार नवंबर दो हज़ार एक को केवल धर्म ही नहीं बदला बल्कि नाम भी बदल दिया। इससे ज़्यादा शुद्ध और शुद्ध काम तो कोई, ईमानदारी का काम तो कोई किया शायद ही कोई किया। इसलिए किया था कि अक्सर उलाहने देते थे लोग, अरे यार ये काशी राम, रामविलास पासवान, रामदास अठावले, रामराज, सब राम ही राम पर हैं। तो हम कहा चलो भैया उसको भी त्याग देता हूँ, तब तो समाज कुछ तो तब तो विश्वास करे, उस पर भी विश्वास नहीं। ये कीड़ा है जो जाति का इस देश के अंदर। आदमी <clears throat> देश छोड़ सकता है, एक ब्राह्मण है वहां पर अमेरिका में रहेगा तो भी जात पात करेगा, वो देश छोड़ दिया, सब कुछ छोड़ दिया। <clears throat> ये रोग कहीं ना कहीं हम लोगों में है। ऐसी डिजीज, इसी रोग की वजह से आज हम खत्म किए जा रहे हैं। अब हम समाप्ति की ओर हैं इस देश में। और जिस दिन ये प्रबुद्ध वर्ग, कर्मचारी, अधिकारी जिस दिन खत्म हो जाएगा, उस दिन एहसास करने वाला भी कोई नहीं रहेगा कि हम अपमान की जिंदगी जी रहे हैं कि मान की जिंदगी जी रहे हैं। क्योंकि गुलाम भी अपमानित नहीं महसूस करता। अपमानित अगर महसूस करे, कमतर महसूस करे तो बगावत कर देगा। तो गुलाम भी खुश होता रहता है।
वो ज़्यादा कहीं खुश रहता है। हमें तो टेंशन है, डॉक्टर साहब को टेंशन है, वो ज़्यादा खुश रहता है। अब कॉलोनी में आप चले जाइए, झुग्गी झोपड़े में चले जाइए, कल तक की <clears throat> ले खाना नहीं है, लेकिन रात में खा करके ऐसा सो जाएगा, सुबह आराम से उठेगा, फिर मजदूरी करेगा। क्योंकि वो उसका चेतना का स्तर उठा ही नहीं कि वो इंसान है, इंसान का अधिकार है, उसका बराबरी का हक है, वो जाना ही नहीं है। तो वही स्थिति हो जाएगी हमारे समाज में। आज बुद्धिज्म को फैलाने वाला कौन होता है? कर्मचारी, अधिकारी। बाबा साहब डॉक्टर अम्बेडकर के बारे में बात यही करता, प्रवचन यही करता है, बात और कोई नहीं करता है। कोई अत्याचार होता है, कोई घटना होती तो इसी की तरह विरोध करता है। तो इस वर्ग का बहुत आ, then है, केवल अपनी इनकम नहीं करता बल्कि उसके रिश्तेदारों के ऊपर फर्क पड़ता है, जात के लोगों को भी असर पड़ जाता है। जिस गांव मोहल्ले से वो आता है, अत्याचार होता है या सवर्णों का अत्याचार होता है तो चिट्ठी लिखता है, गाइड करता है। तो एक कर्मचारी, एक अधिकारी का योगदान बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा है। और उसको ख़त्म कर देना, उस स्रोत को ख़त्म कर देना, उस जड़ को ख़त्म करना, मतलब है कि फिर से हज़ार पाँच सौ वर्ष के में के लिए हमें सुला देना, वो चेतना वाला वर्ग ख़त्म हो जाएगा। इसकी चिंता हमें है, केवल पेट की चिंता नहीं होती। और उसी को ख़त्म किया जा रहा है। ख़त्म करने वाले बड़े चालाक और बड़ी बुद्धि लगाते, बड़ा दूर की सोचते हैं। ऐसे नहीं है, हमारे लोग नहीं सोचते उस बात। और आज फेसबुक है, <clears throat> Facebook पर आप लोग सक्रिय करिए, परिसंघ ऑल इंडिया है। परिसंघ जब आप टाइप करेंगे तो उसमें जुड़िए। बड़े मुश्किल से मैं पौने दो लाख तक गया हूँ, जुड़ते ही नहीं हमारे लोग। और जब मैं देखता हूँ तो केजरीवाल के पास में दो करोड़, एक करोड़ है, किसी के पास दस लाख लोग हैं। व्हाट्सएप पर हमारे लोग गुड मॉर्निंग, गुड इवनिंग लिख रहे हैं, अपना चुटकुला। लेकिन जब जाए तो एक तरफा जाना चाहिए। और यूट्यूब है, कभी कहीं जा रहे हो आप, अत्याचार हो रहा है, Video रिकॉर्डिंग करके डाल दीजिए फेसबुक पर, यूट्यूब पर डाल दीजिए। करोड़ों को जोड़ा जा सकता है सोशल मीडिया से। ट्विटर है, हमारे ट्विटर रीट्वीट करता नहीं, सारे मुद्दे हम ट्विटर पर उठाए हैं। इतनी ताकत होती है सोशल मीडिया में कि पिछले वर्ष ओलंपिक गेम हुआ था, ओलंपिक गेम में एक व्यक्ति था, जो जमैका का था, नौ गोल्ड मेडल जीता था,
Rosen belt, Rosen belt,
आ रोजन बेल्डर। तो उसने अपने संस्मरण में या जब इंटरव्यू दिया तो बताया, कहा कि मैं जब एथलेटिक्स शुरू किया तो गरीब था, खाने के लिए हमारे पास पर्याप्त पैसा नहीं था, जो डाइटरी हैबिट होती, जो डाइट चार्ट होता है। तो अपने ट्रेनर से कहा कि क्या मैं ओलंपिक के स्तर तक का खिलाड़ी हो सकता हूँ, खाने का हमारे पास में वह व्यवस्था नहीं है जो चाहे चाहिए। तो उसने ट्रेनर ने कहा कि उसकी चिंता मत करो, बीफ खाओ दोनों वक्त। तो बीफ तो सस्ता होता है, और दोनों वक्त खाया, नौ गोल्ड मेडल लेके आया था। तो जो Usain Bolt Usain Bolt Usain Bolt था, तो उसेन बोल्ट ने ये मैंने दो लाइन लिख दिया ट्विटर पर, और <clears throat> रात में फ़ोन आ गया हमारे आदमी का, आ, हमारे सेक्रेटरी का, कि आपने तो ऐसा ट्वीट कर दिया है कि खतरनाक है।
Usain Bolt.
तो हमने कहा चलो कोई देखा जाता है क्या हो। सुबह तक तो पूरा लगता है कि ट्रेंडिंग होने लगी, दस पंद्रह बीस मीडिया वाले घर घेर लिए। हमने कहा ऐसा क्या हो गया कि अर्थक्वेक आ गया, भूचाल आ गया। तो भूचाल ही आए, पूरा दिन मैं नहाने को भी नहीं मिला। मीडिया को बाइट देते रहे कि आपका क्या मतलब है, बीफ खाना चाहिए या बीफ खाने के लिए कह रहे हैं। हमने कहा कि स्टेटमेंट को हमने कोट किया। तो ट्विटर का कोई ऐसी चीज़ कभी आप डाल दो तो उसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट कर पड़ता है। इसलिए मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि सोशल मीडिया को अपनाओ, ये अपनी ज़िंदगी का हिस्सा मानो। हमारा सोशल मीडिया मेरा ख्याल है कि सबसे ज़्यादा सक्रिय है। हम ट्विटर पर भी है, परिसंघ के नाम पर ट्विटर है, Facebook है, आप चले जाइए उस पर भी है, यूट्यूब चैनल है हमारे नाम पर है, उसके बाद में व्हाट्सएप भी है, हम इंस्टाग्राम भी यूज करते हैं। तो लेकिन इस समाज के लोग उस अनुपात में नहीं करते। अगर झंडे वालन में चले जाइए तो संघ परिवार के नब्बे वर्ष अस्सी वर्ष के लोग लैपटॉप ले करके, स्मार्टफोन ले करके एक दूसरे से कम्युनिकेट कर रहे हैं। आपके साथ सामने बैठे हैं, पता नहीं लगेगा, जुबान से बात नहीं करेंगे, लेकिन पूरे देश से कनेक्टेड रहते हैं। लेकिन हम लोगों के अंदर वो परंपरा नहीं है। तो सोशल मीडिया से भी कांटेक्ट, सोशल मीडिया के संपर्क में रहें। मैं इन्हीं शब्दों के साथ धन्यवाद। और छब्बीस दिसंबर की रैली में आप ही नहीं बल्कि कईयों के साथ आप वहाँ आएंगे और जो भी और सहयोग, आर्थिक सहयोग दे सकते हो वो भी दीजिए दीजिए। और जो वॉलंटियरिंग का काम करते हैं, और अन्ना हजारे ने यहाँ आंदोलन किया, देखा होगा आपने, इतनी खतरनाक धूप थी और उस धूप पर बारिश हो गई थी, तो स्कॉर्चिंग हीट जिसको कहते हैं, उमस वाली हीट थी। नौ दिन कीचड़ पर सो गए वहाँ पर लोग, और सब अच्छे अच्छे घरों के लोग, लेकिन डटे रहे, नौ दस दिन डटे रहे। लेकिन हमारे लोग भी वहाँ पहुँचेंगे तो वहाँ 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 उतने डेडिकेटेड हो जाएंगे, लेकिन अपने झंडे के नीचे नहीं होंगे, अपने लीडर के प्रति नहीं होंगे, वहाँ हो जाएंगे, यहाँ नहीं होंगे। मानसिकता ऐसी है। एक उदाहरण मैं और दूंगा। आर एस एस के कैंप में गया चार पांच दिन पहले, सेवा भारती मंडोली है, तो मुझे मुख्य अतिथि के रूप में बुलाया, तो मैंने पता लगाया वहाँ पर, तो उनके जीवन में तीन बार कोर्सेस होते हैं, बीस दिन बीस दिन और एक महीने का। और उसमें डॉक्टर आते हैं, इंजीनियर भी रहते हैं, व्यापारी भी रहता है, किसान भी रहता है। और तीस दिन जो उस कैंप में रहते हैं वो वहीं रहेंगे, और पाँच बजे घंटी बजती है, सब उठ जाते हैं। और जब तीन बार हो जाता है तो उनको, उनके सामने दो ऑप्शन होता है, उसको तृतीय वर्ष कहते हैं। एक की वो पूर्णकालिक हो, दूसरा अंशकालिक हो। जो पूर्णकालिक होता है पूरे जीवन अविवाहित होता है, उसके नाम पर कोई संपत्ति नहीं हो सकती। जहां आदेश हुआ वहां चला जाएगा। और यह शर्त होती है कि यहाँ देने आना है, लेना नहीं है। पहला कहा जाता है कि अगर कुछ हिंदुत्व के लिए देना हो तो दो। और यह भी बताया, देखा कि मौत के मौत पर या तो शादी विवाह पर ही घर जाते हैं दो दिन के लिए। और कुछ ऐसे लोग भी वहां मिले जिनसे परिचय मेरा कराया, कहा ये तीस साल से अपने घर नहीं गए है। कोई इतना डेडिकेटेड आदमी? लेकिन यही, यही हमारे लोग अगर वहां जाएंगे तो इतना डेडिकेशन में आ भी जाएगा, यहाँ के लिए नहीं करेंगे। नब्बे वर्ष के संगठन में कोई टूट नहीं। वहां पर ऊपर से कोई आदेश आता है तो कोई चू नहीं करता, लेकिन यहाँ अगर एक एसोसिएशन बना दो तो दूसरी एसोसिएशन खड़ी हो जाएगी।
नब्बे वर्ष का। तो खून देने की भी मान्यता है, मेहनत करने का भी है, समर्पण का भी है इस समाज में, लेकिन औरों के नीचे, औरों के लिए, अपने लिए नहीं। अपने लिए तो कहेगा अरे बड़ा देर है, चलना है, घर जाना है, मोबाइल लेके भागेगा बाहर बात करने में, या उसका शरीर यहाँ है तो दिमाग कहीं घर पे जा रहा है, ऑफिस में जा रहा है कि वहाँ क्या हो रहा है। तो फर्क है इस बात का। अगर समर्पण न होता तो वो लोग राज न करते। यहाँ त्यागी मिलते नहीं मुझे। मैं बहुत बार चर्चा किया हूँ, ये सत्यनारायण जी से भी चर्चा करता रहता हूँ, इन देवी सिंह राणा जी से कई बार मैं सोचता हूँ त्यागी क्यों नहीं मिलते समाज में। वहाँ तो ब्राह्मण झोला उठाया गया ऋषिकेश में, मेडिटेशन बैठ गया, चार छह साल वहीं काट दिए। यहाँ कैसे नहीं होता? ये इस सवाल का जवाब मुझे अभी तक मिला नहीं। धन्यवाद।